Hi guys, welcome to Edu ketan. Guys, इस वीडियो में एग्रीकल्चर्स के जो प्रॉब्लम क्वेश्चन सुबह में दिया गया था, MODEL आंसर्स प्रैक्टिस का जो इनिशिएटिव चल रहा है उस इनिशिएटिव्स के थ्रू सुबह मैंने आपको एक सवाल दिया था और प्रत्येक दिन सुबह में एक सवाल दिया जाता है मॉर्निंग टाइम में और इवनिंग इवनिंग टाइम या फिर नाइट के आसपास उसका आंसर्स मैं आपको MODEL आंसर्स प्रोवाइड करवाता हूँ कि आंसर्स कैसा होना चाहिए। और वही आंसर्स है आज DAY 3 है, आंसर्स राइटिंग प्रैक्टिस का आज तीसरा दिन है और तीसरा दिन में हम हर एक दिन मतलब एक अल्टरनेट टॉपिक पे डिस्कशन करते हैं। ज-, जैसे आज हमने इकोनॉमी का टॉपिक लिया तो हो सकता है कल साइंस एंड टेक का टॉपिक हो, करंट का टॉपिक हो, टॉपिक वैरी करते रहता है। और हर एक दिन मैंने मॉर्निंग में एक सवाल देता हूँ और इवनिंग में उसका आंसर्स भी प्रोवाइड करवाता हूँ। तो फ्रेंड्स, तो आज इस आंसर्स को देखेंगे कि आंसर्स में क्या है और कैसा आंसर्स होना चाहिए, उस आंसर्स के बारे में हम डिस्कस करेंगे। मॉर्निंग का क्वेश्चन इकोनॉमी और ज्योग्राफी का कॉमन सवाल था। सवाल क्या था, सवाल को एक बार देखते हैं। Presently highlight, highlight the major problems of the Indian agricultures. कह रहा है कि प्रेजेंटली जो अभी जो इंडियन एग्रीकल्चर्स का जो मेजर प्रॉब्लम्स है उसको हाईलाइट करो, ओके, और कुछ मेजर सजेस्ट करो, suggest ways to remove them, मतलब सजेशंस दो उसको रिमूव कर दिया जाए उस प्रॉब्लम्स को। And discuss the major programs being run by the government for the development of the Indian agricultures. कह रहा है कि इंडियन गवर्नमेंट के, गवर्नमेंट के द्वारा जो मेजर प्रोग्राम डेवलपमेंट प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं इंडियन एग्रीकल्चर्स के लिए, उसको डिस्कस करना है, ओके। अब देखते हैं इसको फ्रेंड्स, इस क्वेश्चंस को हम लोग चार पार्ट्स में करेंगे। पहला पार्ट्स ये हो जाएगा कि थोड़ा इंट्रोडक्शंस लिखेंगे और बॉडी के पहला पार्ट्स में उसके जो चैलेंजेज हैं, मतलब क्या क्या प्रॉब्लम्स, उस प्रॉब्लम्स को सजेस्ट करेंगे। दूसरा पार्ट्स में हम सजेशंस देंगे कि किस प्रकार से उस प्रॉब्लम्स को रिमूव किया जा सकता है, मीन सॉल्यूशंस बताना है प्रॉब्लम का। तीसरा पार्ट्स में फ्रेंड्स इस, इसको डिस्कस करना है मेजर प्रोग्राम जो है, उस प्रोग्राम मेजर प्रोग्राम्स के बारे में हमें डिस्कस करना है कि गवर्नमेंट के द्वारा कौन-कौन से मेजर प्रोग्राम्स चलाए गए हैं जो इंडियन एग्रीकल्चर्स के प्रोडक्टिविटी या फिर उनके डेवलपमेंट में योगदान देगा या फिर उसके डेवलपमेंट में एक मेजर भूमिका निभाएगा। ओके फ्रेंड्स, तो हम पहले इंट्रोडक्शंस देखते हैं फ्रेंड्स, इंट्रोडक्शंस देखते हैं कि हमने इंट्रोडक्शंस को कैसे लिखा है। India is agriculture dominating country, dominating a state. Okay, India is a agriculture dominating a state. About 54.6% of the total workforce in the country is still engaged in agricultural and allied sector activities, which account for approximately seven point seven point eight percent of the country's gross value added for the year 2019 to 20. मतलब इंडिया एक एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चरल कंट्री है, कृषि प्रधान देश है। उसमें लगभग 54.6% जो टोटल वर्कफोर्स का है, टोटल वर्कफोर्स मतलब टोटल लोग जितने एम्प्लॉयड हैं या फिर जो टोटल लोग काम काजी लोग हैं या फिर जितना लोग मतलब 15 से लेकर 64 साल के उम्र के बीच वाले जो लोग हैं उनका लगभग चौवन प्रतिशत भाग, चौवन प्रतिशत लोग, पचपन प्रतिशत के आसपास वो एग्रीकल्चर और उसके एलाइड सेक्टर पे ही डिपेंडेंट रहता है। ओके, और ये कह रहा है कि सत्रह दशमलव आठ प्रतिशत एग्रीकल्चर्स का जो लगभग एक तरह से एलाइड सेक्टर, एग्रीकल्चर और एलाइड सेक्टर का जो सत्रह दशमलव आठ प्रतिशत है वो कंट्री के ग्रॉस वैल्यू एडेड में उसका योगदान रहा है। क्या रहा है? योगदान रहा है। ये इंट्रोडक्शंस में हमने कुछ सवाल लिखे हैं फ्रेंड्स, उसके बाद थोड़ा और नीचे लिखे हैं एग्रीकल्चर्स के बारे में, इंडियन एग्रीकल्चर्स के बारे में थोड़ा सा बताया कि क्या प्रेजेंट में इसका सिनेरियो है। Agriculture sector came up with a robust growth rate of 3.4% at the constant price during 2021। मतलब थोड़ा अभी प्रेजेंट का जो सिनेरियो है, मतलब इकोनॉमी सर्वे का कुछ डेटा हमने डाला है ताकि सवाल हमारा बेटर हो जाए। In GDP state primary sector is लगभग 20% के आसपास इंडिया का जीडीपी में प्राइमरी सेक्टर का योगदान है। ओके फ्रेंड, ओके फ्रेंड, लगभग 20% के आसपास जो अभी दो हज़ार उन्नीस बीस से लेकर इक्कीस का इकोनॉमी सर्वे का डेटा आया है उसमें लगभग 20% का योगदान प्राइमरी सेक्टर का रहा है। ओके, अब ये ने हम इन चीज़ों को हमने देखा, इंट्रोडक्शंस को देखा, थोड़ा उसके बारे में present status of the agriculture के बारे में हमने देखा। In this way agriculture is contributing in GDP directly और indirectly in GDP at a large stage. Okay, in this way agriculture is contributing, यहाँ फ्रेंड्स इसको मतलब नहीं पढ़ना है, ओके, इसको नहीं पढ़ना है। In this way agriculture is contributing directly और indirectly directly in GDP at a large stage. इस प्रकार जो कृषि का डायरेक्टली मतलब प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से कृषि में जीडीपी में बहुत बड़ा योगदान रहा है। Instead of all these contributions there are so many challenges in agriculture of India. Okay, there are so many challenges, मतलब इस योगदान के बावजूद भी एग्रीकल्चर्स में बहुत सारी समस्याएँ हैं, जो भारत के कृषि हैं उनमें बहुत सारी समस्याएँ हैं। Okay, therefore challenges are being described by the flowing flow charts, मतलब जो चैलेंजेज है उसको फ्लोइंग फ्लो चार्ट के द्वारा डिस्क्राइब किया जा रहा है। अब देखते हैं ओके चैलेंजेस क्या है। Challenges of the Indian agriculture, हमने इसको फ्लो, फ्लो चार्ट में डिस्कस करने की कोशिश किया है क्योंकि भैया पेजेस कम है और टाइम भी वहाँ बचाना है, तो फ्लो चार्ट्स में थोड़ा ज़्यादा हम डायमेंशंस को कवर अप कर पाएंगे और थोड़ा सा ज़्यादा पॉइंट्स को भी हमने लिख देंगे तो एग्जामिनर पढ़ भी पाएगा इसको ईजिली और थोड़ा अट्रैक्टिव, अट्रैक्टिव भी लगता है फॉलो, फ्लो चार्ट से अगर हम किसी चीज़ को डिस्कस करते हैं। ओके, चैलेंजेस में पहला क्या है कि small and fragmented land holding है। ओके, हमने एग्रीकल्चर पहले भी डिस्कस कर रखा है, इसलिए मैं सिर्फ थोड़ा यहाँ फिर आपको बता देता हूँ। Lack of high yield varieties of the seeds, अगर आप लोगों को एग्रीकल्चर्स का वीडियो देखना है तो चैनल पे एग्रीकल्चर्स का वीडियो डाल दिया गया है, ये सवाल वहाँ से हो जाएगा और कोई भी सवाल एग्रीकल्चर से रिलेटेड आता है तो वहाँ से हो जाएगा। ओके, वो वीडियो को आप लोग चाहे तो जाकर देख लीजिए। High cost of the manure और फर्टिलाइजर्स एंड बायो, बायोसाइड्स, मतलब जो फर्टिलाइजर्स का कॉस्ट थोड़ा ज़्यादा है, छोटे फार्मर्स को एक्सेसिबल नहीं है easily. Okay, pest germs, germs and weed cause to heavy loss of the crops, मतलब जितने भी कीड़े मकोड़े हैं वो क्रॉप्स को ज़्यादा क्षति पहुंचाते हैं।
There is a lack of proper and balance irrigation facilities, मतलब इरिगेशन फैसिलिटीज़ की बैलेंस नहीं है, कहीं इरिगेशन फैसिलिटीज़ बहुत ज़्यादा है, कहीं बाढ़ हो जाती है तो कहीं सूखा पड़ जाता है। ओके, इस प्रकार की दिक्कतें हैं, कहीं पानी की समस्याएँ कम है, कहीं ज़्यादा है। इंडियन एग्रीकल्चर्स में मैकेनाइजेशन की कमी है, scarcity of the capital, capital की कमी है, इनएडिक्वेट स्टोरेज फैसिलिटीज़ मतलब फैसिलिटीज़ भी सही नहीं है, वेयर हाउसेज की कमी है, एफ सी आई सिर्फ डिपेंडेंट है या फिर एफ सी आई के अंदर ही हम सिर्फ स्टोर कर सकते हैं, इसलिए प्राइवेट सेक्टर का इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़रूरी हो जाता है। लैक ऑफ क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन, मतलब क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन पे भी फोकस नहीं करते हैं हम लोग, चावल गेहूँ या फिर मक्के के ही चक्कर में खेती करते रहते हैं, अन्य क्रॉप्स को हम लोग ध्यान नहीं देते हैं, सीरियल हो गया, दाल हो गया, इन सब क्रॉप्स पे भी हमें फोकस करना चाहिए। Absence of the sound market sound marketing facilities, मतलब जो साउंड मार्केटिंग फैसिलिटीज़ है उसकी भी कमी है, उस प्रकार की भी मार्केटिंग फैसिलिटीज़ की भी अवेलेबिलिटी होना बहुत ज़रूरी है। ओके, अब solution of the these problems, मतलब इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन क्या हो सकता है फ्रेंड्स, जो लैंड कंसोलिडेशन है उसको रिकॉन्सोलिडेशन करना है, क्योंकि जो एक बार जो लैंड कंसोलिडेशन हुआ था, जब लैंड रिफॉर्म्स हमने पढ़ाया था उसमें हमने आपको लैंड कंसोलिडेशन पढ़ाया था, जिसमें जिस समय लैंड कंसोलिडेशन हुआ था उसमें लगभग एवरेज भूमि दो हेक्टेयर के आसपास था, लेकिन अभी वो एवरेज भूमि घटकर लेस देन एक, एक हेक्टेयर हो गया। कितना हो गया? लेस देन एक हेक्टेयर के आसपास हो गया है। तो उन चीज़ों पे हमें थोड़ा सा रिकॉन्सोलिडेशन करना है ताकि लैंड फिर से बड़ा हो, और लैंड होल्डिंग बड़ा होगा तो फिर प्रॉब्लम्स एग्रीकल्चर को थोड़ा सा घटेगा। डेवलपमेंट इनिशिएटिव्स मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर्स के बारे में थोड़ा सुधार करना है, लॉजिस्टिक्स मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब वेयर हाउसेज या फिर स्टोरेज फैसिलिटीज़ को बढ़ाना है, टेक्नोलॉजी का इंटरवेंशन करना है जिससे भी एग्रीकल्चर थोड़ा बढ़िया हो जाएगा। उसके बाद फार्मर फ्रेंडली पॉलिसीज लेकर आना है। ओके, उसके बाद इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म्स में सुधार करना है, जल्दी किसान को लोन मिल जाए, ईजिली वे में लोन मिल जाए। ओके, थोड़ा लोन का रेट कम हो, सब्सिडीज मिल जाए। Okay friends, by using technology yield crops can be reduce, मतलब टेक्नोलॉजी की यूज करके हम जो यील्ड गैप है, सॉरी प्रोडक्टिविटी का जो यील्ड गैप है उसको हम रिड्यूस कर सकते हैं, मतलब प्रोडक्टिविटी बढ़ा सकते हैं, यील्ड को इंक्रीज कर सकते हैं। Okay, improve, improve irrigation facilities by implementing of the technology, जैसे कि ड्रिप इरिगेशंस, माइक्रो इरिगेशंस, मतलब टेक्नोलॉजी की मदद करके हम इरिगेशन फैसिलिटीज को भी बढ़ा सकते हैं। वाटर स्कार्सिटीज एरिया में भी हम ईजिली डैम बनाकर पानी को स्टोर करके और खेतों तक पानी पहुंचा सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, देखिए उसके बाद क्या है, farm mechanisation can reduce the problem of the low, low productive, productivity, मतलब फार्म मैकेनाइजेशन बहुत ज़्यादा जरूरी है और फार्म मैकेनाइजेशन होता है तो प्रोडक्टिविटी को रिड्यूस करने में भी मदद करेगा। आगे क्या है, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में हेल्प इंक्रीज द फार्मर, मतलब कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग की ज़रूरत है जिससे फार्मर्स की इनकम में बढ़ोतरी होने की भी चांसेज है और इनकम भी बढ़, बढ़ सकता है। Okay, the creation of the competitive stable and unified national e market. Okay, national e नाम मतलब यूनिफाइड मार्केट करना है, जैसे कि अब ई नाम जैसे फैसिलिटीज़ हो गया उस प्रकार का। ओके, तो ये फ्रेंड्स हमारा कुछ सुझाव था और सॉल्यूशंस था जिसको हमने लिखा। सॉल्यूशंस और भी हो सकते हैं, लेकिन हमें समय और जगह मतलब पेज नंबर ऑफ पेजेस और फिर जो हमारा लिमिट है वर्ड्स लिमिट्स, उसको देखकर ही सॉल्यूशंस लिखना। ऐसा नहीं कि सॉल्यूशंस हमें 20 पता है तो बीसों सॉल्यूशंस लिखने बैठ गए, फिर पता चले कि जो अन्य पार्ट्स के क्वेश्चन है उसको फुलफिल नहीं कर पाएंगे या फिर जगह कम पड़ जाएगा। उसके बाद क्या है कि गवर्नमेंट के द्वारा जो गवर्नमेंट के द्वारा जो इनिशिएटिव्स लिए गए हैं, जो प्रोग्राम रन, रन करवाया जा रहा है इंडियन एग्रीकल्चर में सुधार के लिए, उसको देखते हैं। Government of India is trying his best to address the problem of the agriculture. Okay, government focused on every aspects of the agriculture. For this purpose there are many steps has been taken by the governments of India to address the flowing problems. Okay, to address the problems of the agriculture. ये कहा जा रहा है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बहुत हद तक बहुत अच्छी कोशिश की है, बहुत अच्छी कोशिश की है कि भारतीय एग्रीकल्चर्स में सुधार लाया जाए। इस सुधार को या फिर उन्होंने सुधार लाने के लिए एग्रीकल्चर्स के हर एक एस्पेक्ट पे फोकस किया है, जैसे इरीगेशंस हो गया है, टेक्नोलॉजी का एस्पेक्ट्स, ट्रांसपोर्टेशंस हो गया, इन सब सारे एस्पेक्ट्स पे कवर अप किया है। फर्टिलाइजर्स में नीम कोटेड यूरिया या फिर एक तरह से कहते हैं क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन पे फोकस किया है, ऑर्गेनिक फार्मिंग को प्रमोट कर रही है ताकि फर्टिलाइजर्स का भी इस्तेमाल कम हो। तो इन सब के लिए बहुत सारे इनिशिएटिव्स चलाएंगे, उन इनिशिएटिव्स को हम देखते हैं। ओके, उसी इनिशिएटिव्स को हम देखते हैं। देखिए गवर्नमेंट्स गवर्नमेंट्स मेजर इनिशिएटिव्स है, उस मेजर इनिशिएटिव्स में कौन कौन से इनिशिएटिव्स हैं फ्रेंड्स। देखिए यहाँ भी मैं एक बात कहूँगा कि इनिशिएटिव्स बहुत ज़्यादा चलाए गए हैं, लेकिन हमें सिर्फ मेजर इनिशिएटिव्स को ही देखना है, क्योंकि अगर हम इसके अलावा कुछ और इनिशिएटिव्स को इंक्लूड करने की कोशिश करेंगे तो फिर हमारा पेज लिमिट खत्म हो जाएगी। ओके, देखिए मेजर इनिशिएटिव्स में क्या है, ई नाम मतलब e national agriculture market. Okay, एक इनिशिएटिव्स हो गया किसान रेल चलाने की सुविधा मतलब सरकार शुरू की है, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। ओके, उसके बाद ऑपरेशन ग्रीन को अदर पेरिशेबल क्रॉप्स के मतलब 22 पेरिशेबल क्रॉप्स के लिए एक्सटेंड किया गया है। स्वामित्व स्कीम भी चलाया गया है एग्रीकल्चर से रिलेटेड है, सॉइल हेल्थ कार्ड है। ओके, उसके बाद सब्सिडीज़ मतलब गवर्नमेंट सब्सिडीज़ देती है बहुत सारे फर्टिलाइजर्स पे, सीड्स पे और इरिगेशन फैसिलिटीज़ पे। Focus on micro and drip irrigation, okay, इन सब पे भी फोकस करके हम कर सकते हैं। और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट या फिर ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटीज़, अन्य चीज़ के, और फिर कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग की प्रावधान लाए हैं, एफ पी ओ मतलब फार्मर प्रोड्यूस प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशंस के प्रावधान लेकर आए हैं। तो इन सब सारी चीज़ों को भी हम डिस्कस कर सकते हैं। तो इन सब चीज़ों को आप लिख दीजिएगा, जितना याद रहे उतना लिख दीजिएगा। आप कोशिश कीजिए कि मतलब थोड़ा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उसको हम इंक्लूड करें, और जो थोड़ा साउंड लगे देखने में, साउंड लगे जो एग्जामिनर उसको भी पता हो, या फिर जो थोड़ा हाईलाइटेड पॉइंट्स हो उसको हम लिखें ताकि बेटर होगा। और पेज को कंसीडर करके ही लिखना, ऐसा नहीं कि हम लिखते लिखते पता चले एक ही एस्पेक्ट्स को कवर अप कर रहे हैं, पता चले वर्ड लिमिट और पेज भी खत्म हो गया, ऐसा नहीं होना चाहिए। ओके, अब देखिए हम फाइनली मतलब कंक्लूडन पे आते हैं कि कंक्लूड कैसे करना है आंसर्स को।
For countries like India agriculture is most important sector because it contributes approximately one fifth in the GDP. मतलब भारत जैसी देशों के लिए एग्रीकल्चर एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है और लगभग ये एक बटा पाँचवा भाग मतलब बीस प्रतिशत के आसपास जीडीपी में कंट्रीब्यूट करती है। एग्रीकल्चर हमारे देशवासियों को भोजन भी करवाती है और भोजन के अलावा अलावा हमारे देशवासियों के अलावा अन्य देशों को भी एग्रीकल्चर हम लोग एक्सपोर्ट, एग्रीकल्चर प्रोड्यूस एक्सपोर्ट करते हैं। ओके, एग्रीकल्चर प्रोड्यूस एक्सपोर्ट करते हैं। इसीलिए government should make farm farm oriented policies. Government को चाहिए कि एग्रीकल्चर ओरिएंटेड पॉलिसीज बनाएं। गवर्नमेंट को इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के ऊपर वर्क करना चाहिए, एग्रीकल्चर के डेवलपमेंट के ऊपर का वर्क करना चाहिए। ओके फ्रेंड्स, तो ये हम कंक्लूजन लिखे हैं, थोड़ा बैलेंस्ड कंक्लूजन होना चाहिए, पॉजिटिव कंक्लूजन होना चाहिए। ओके फ्रेंड्स, हमने थोड़ा शुरू में पॉजिटिव भी लिखा है कि भैया एग्रीकल्चर हमें फीड अप करती है या फिर जीडीपी में इतना शेयर करती है। उसके बाद हमने थोड़ा सुझाव भी बताया कि ये करना चाहिए। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से हमने आज के सवाल को डिस्कस किया। कल एक नए सवाल के साथ मिलेंगे, एक नए टॉपिक पे नए सवाल के साथ। ओके फ्रेंड्स, तो मिलते हैं कल नए सवाल के साथ और नए टॉपिक के साथ डिस्कस करने के लिए। आप लोग अपने आंसर्स को मिलाइए और फीडबैक ज़रूर बताइए कि आंसर्स आप लोगों को कैसा लगा, क्योंकि फीडबैक देने के बाद थोड़ा मोटिवेशन मिलता है। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Friends keep watching, thank you for watching.